सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है shashwat tiwari और अगर आप मुझे नहीं जानते हो तो I am professionally working as a software engineer. आज की वीडियो किसके लिए है? आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जो एक Software Engineer बनना चाहते हैं एंड उन्हें नहीं पता कि क्या-क्या पाथ हमें फॉलो करना चाहिए, क्या-क्या गाइडेड चीज़ें हमें फॉलो करनी चाहिए to become a software engineer. तो आज की वीडियो उन्हीं लोगों के सेंट्रिक है। अगर आप ऐसी कैटेगरी में आते हो जो कि प्रोग्रामिंग शुरू करना चाहते हो या फिर ऑलरेडी कर रहे हो बट बहुत ज़्यादा कंफ्यूज और सोच रहे हो यार छोड़ो यार मुझसे नहीं होगा, मैं अब नहीं करता प्रोग्रामिंग, है ना, बंद करने की कतार पे आ गए हो, तो रुको, सब्र करो, ये वाली वीडियो सुनो एंड then समझो कि आप जो काम कर रहे हो वो सही तरीके से कर रहे थे या नहीं कर रहे थे। तो बिना कोई टाइम वेस्ट के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यार बात करते हैं कि who is a software engineer. एक Software Engineer होता कौन है? तो कभी भी एक रिक्वायरमेंट आती है कि यार अब एक ऐप बनाना है, कोई सॉफ्टवेयर बनाना है, इस प्रॉब्लम को टारगेट करा है, हमें इसके सोल्यूशन चाहिए एक सॉफ्टवेयर के फॉर्म में। तो एक इंसान होता है जो क्या करता है, इस पूरे ऐप को डिज़ाइन करता है, ठीक है, देन वो कोड लिखता है उस ऐप को बनाने के लिए, उसके बाद वो उसकी टेस्टिंग करता है कि यह जो मैंने लिखा है वो सही है या नहीं। कई तरीके की टेस्टिंग होती है, यूनिट टेस्ट करता है, इंटीग्रेशन टेस्ट करता है, परफॉर्मेंस टेस्ट करता है। फाइनली जब वो कंप्लीट हो जाता है तो वो उसे डिलीवर कर देता है। डिलीवरी के बाद अगर कोई बग्स वगैरह आते हैं तो उसे मेंटेन करता रहता है लगातार, उस बग्स को फिक्स करता रहता है, कोई नए-नए फीचर है तो उसे ऐड करता रहता है। तो ये सारा काम एक Software Engineer करता है। तो अगर आपको ये काम बहुत एक्साइटिंग लग रहा है then you are on the right track, आपको Software Engineering लाइन में ही जाना चाहिए। अब नेक्स्ट थिंग आती है कि चलो Software Engineer क्या है ये तो हमें पता चल गया, बट मैं Software Engineer बनूं कैसे, ठीक है, मुझे at the end of the day एक Software Engineer बनना है, तो वो मैं कैसे कर सकता हूँ? So first thing is programming language. अब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप java and C plus plus से स्टार्ट करो। ऑल्दो आप कोई भी लैंग्वेज पिकअप कर सकते हो, बट मैंने इन्हीं दोनों का नाम क्यों लिया, क्योंकि ऑनलाइन असेसमेंट में कई बार आपकी लैंग्वेजेस लाइक पाइथन हो गई, जावास्क्रिप्ट हो गई, उन्हें अलाउ ही नहीं करते, ठीक है। मतलब बहुत सारी कंपनीज अलाउ करती हैं, कुछ हैं जो नहीं भी करती हैं, तो आपको अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्यों कट डाउन करनी है, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप अगर स्टार्ट कर रहे हो तो स्टार्ट करो इन्हीं दो लैंग्वेज से एंड इन दोनों को बहुत अच्छे से सीख लो। ये आपके कोर्स के करिकुलम में भी होंगी तो वहाँ पे भी आपको फ़ायदा दे रही होंगी। अब इन दोनों में से कौन सी आपको पिकअप करनी चाहिए, इसके लिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि ऐसी कोई भी लैंग्वेज नहीं है जो परफेक्ट हो। हर लैंग्वेज बनाई गई है किसी पर्टिकुलर काम के लिए, कोई कभी ट्रेंडिंग हो जाती है, कोई कभी ट्रेंडिंग हो जाती है। तो इसके तो हमें जाल में नहीं फंसना है कि why Java is better than C plus plus या why C plus plus is better than Java. All the languages are better in their own niche, ठीक है। ये सारी बातें हो गई। एंड एक और एडिशनली मैं पॉइंट ऐड करना चाहता हूँ कि अगर आप कोई और लैंग्वेज सीखना चाहते हो, ठीक है, तो उसमें स्विच करना बहुत आसान होता है अगर आपको Java and C plus plus में से कोई एक आती है। ये अनसेड रूल है, ठीक है, क्योंकि अगर आपको डिफिकल्ट चीज़ आती है तो आप इजी कर सकते हो। एंड जब मैं कह रहा हूँ डिफिकल्ट तो मैं कंपैरेटिवली डिफिकल्ट कह रहा हूँ, प्रोग्रामिंग डिफिकल्ट नहीं होती, हम उसे बना देते हैं डिफिकल्ट क्योंकि हम उसे गलत तरीके से पढ़ते हैं, ठीक है। चलो ये सारी चीज़ें हो गई कि मुझे एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखनी है।
अब नेक्स्ट क्या होता है, देखो software engineer के इंटरव्यू में आपको एक चीज़ पूछी जाती है which is called data structures and algorithms. वो आपको बहुत बार पूछी जाएगी, हर बार पूछी जाएगी, कहाँ कहाँ से पूछी जाएगी, आप परेशान हो जाओगे। तो एक और नॉर्मल चीज़ आपको बताता हूँ कि अगर आप इंटरव्यू में बैठ रहे हो एंड उसके 5 राउंड्स हैं, तो उन 5 राउंड में से जो आपका 50% से भी ज़्यादा राउंड है वो डीएसए का होता है, ठीक है। तो इतनी उसकी वेटेज है। ऐसा क्यों है, आपको क्यों सीखना चाहिए डीएसए? क्योंकि वो इंटरव्यू में पूछा जाता है, that is actually a industry standard, ठीक है, होता ही है। दूसरी चीज़, जो आपका डीएसए होता है वो आपके प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंडसेट को डेवलप कर देता है, ठीक है। तो अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंडसेट है कि कौन सा डेटा स्ट्रक्चर कहाँ पे यूज़ करना है, डेटा आ रहा है उसे स्टोर कैसे करना है, अगर मैं मैप में इसे स्टोर करूँगा तो क्या मुझे कुछ फ़ायदा होगा, या चलो इसे प्रायोरिटी क्यू में स्टोर कर देते क्योंकि हर बार मुझे प्रायोरिटीज़ चाहिए होंगी। तो इस तरीके से अगर आप सोचने लग जाओ तो समझ लो आप आधे से ज़्यादा developer बन चुके हो ऑलरेडी। तो अब आप फुली एक्साइटेड हो अगर कि यार मुझे भी डीएसए सीखना है, मुझे भी सारी चीज़ें समझनी है, करनी है, तो पढ़ें कहाँ से, ठीक है। देखो आपको बहुत सारे रिसोर्सेज मिल जाएंगे, आपको पेड कोर्स मिल जाएगा, फ्री कंटेंट मिल जाएगा, बट मैं आपको बता देता हूँ अगर आप डीएसए प्लस java सीखने का सोच रहे हो, मतलब कंप्लीट थिंग, ठीक है, कि java बिल्कुल स्क्रैच से एंड तक, ठीक है, जब मैं बोलता हूँ स्क्रैच से एंड तक तो हम सारी चीज़ें सीखना चाहते हैं, plus data structures and algorithms, कौन सा डेटा स्ट्रक्चर कैसे यूज़ होता है, कहाँ पे यूज़ होता है, किस लिए यूज़ होता है, उसे मैं कोड कैसे कर सकता हूँ, वो ऑलरेडी कोडेड है तो मैं उसे यूज़ कैसे कर सकता हूँ। तो अगर आप पूरा ये सब सीखना चाहते हो तो आप सही चैनल पर हो ऑलरेडी एंड बहुत सही टाइम पे भी आए हो, क्योंकि जनवरी में हम क्या करने वाले हैं, एक नया कोर्स लॉन्च कर रहे हैं विच इज़ एब्सोल्युटली फ्री। मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूँ, ये कोर्स पे आपको कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा, कंप्लीटली फ्री होगा एंड ये फुल फ्लेज कोर्स होगा। इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो डाल दी है java collections in one shot, वो वीडियो इस सीरीज का पार्ट होने वाला है, ठीक है। मैंने पहले ही डाल दिया कि आप जा कर के रेफर कर सकते हो अगर आपको मेरी पढ़ाई हुई चीज़ें समझ आती हैं, ठीक है, तो आप इस कोर्स में आ जाओ, वो इस कोर्स का पार्ट होगा, ठीक है। अभी हम स्ट्रक्चर अगली वीडियो में बात कर रहे होंगे कैसे आएगा, बट अगर आप देख रहे हो java प्लस डीएसए तो this is the one stop channel, इसके आगे आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं कि मुझे java में तो सीखना नहीं है एंड मुझे ट्यूटोरियल्स नहीं देखने, तो मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है। यहाँ पे कुछ बुक्स हैं जो कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट हैं अगर आपको data structure and algorithms in books से पढ़ना है। इनमें सी प्लस प्लस भी है, पाइथन भी है, बहुत सारी लैंग्वेजेस भी हैं, तो आप वहाँ पे जा करके उसे रेफर कर सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया कि हमें डीएसए कहाँ से सीखना है। ओके, अब एक मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बताता हूँ कि आप कोई भी बुक से पढ़ो या कोई भी ट्यूटोरियल से पढ़ो, कोई भी कोर्स करो, आपको डीएसए आ जाएगा, बट लॉन्ग रन में वो डीएसए आपके दिमाग में कितनी देर तक रहता है ना, आपकी जो एक्चुअल प्रॉब्लम सॉल्विंग माइंडसेट है वो और ज़्यादा बेटर कैसे होगी, वो होगी प्रैक्टिस से। अब आपको इन क्वेश्चंस को, ये जो डीएसए सेंट्रिक क्वेश्चंस है, ये प्रैक्टिस कहाँ से करना है, तो कई सारे प्लेटफॉर्म्स हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप लीट कोड नाम के एक प्लेटफॉर्म पे जाओ और वहां पर coding करो, ठीक है। मतलब आप पहले ये डीएसए कोर्स कंप्लीट करो एंड मैं इस कोर्स में बता दूंगा कि आपको लीट कोड कैसे यूज करना है।
उसके बाद आप जब ये कोर्स खत्म हो जाएगा तब आप क्या करो, आप लीट कोड पे जाओ, टॉपिक डालो एंड उस टॉपिक के क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करो। हमें देखो, हमें प्रैक्टिस ही परफेक्ट बनाती है। कोई भी कोर्स हो गया, करिकुलम हो गया, वो थोड़ा सा यार रिस्ट्रिक्टेड रहता है, वो आपको टॉपिक सिखा सकता है, लॉजिक सिखा सकता है, but practice at the end of day आपको करनी है, ठीक है। तो गाइडेड स्ट्रक्चर स्टडी के लिए ये कोर्स है। इसके बाद आपको अंधी प्रैक्टिस करनी है। अब वो प्रैक्टिस कितनी होनी चाहिए, कई लोग बोलते हैं यार डेडलाइन रख लो, मैं 100 क्वेश्चन कर लूंगा, मैं 1000 क्वेश्चन का टारगेट रखता हूँ, 2000, 10,000, नहीं। देखो जब आपको मज़ा आने लगता है ना तो ये जो बैरियर है ये हट जाता है। इस मैंने अपना रूल बना लिया था, मैं दिन में एक आध प्रॉब्लम करता ही था, मैं मिनिमम 2 से 3 प्रॉब्लम सॉल्व डेली करता था। मज़ा आने लगा था, कुछ टारगेट सेट नहीं किया था, अपने आप 1000 क्वेश्चन कब हो गए मुझे पता भी नहीं चला, ठीक है। अब जॉब वॉब लग गई, उसके बाद लीट कोड छूट गया, बट मुझे बहुत मज़ा आता था जेन्युइनली, ठीक है। तो जब आपके साथ ये हो जाएगा फिर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, फिर आपको ऐसी वीडियोस देखने की ज़रूरत नहीं है कि अ, 90 दिन में हीरो बन जाओ, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है, हमें डेवलपमेंट सीखनी है। अब देखो यार हमने क्या किया, हमने प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीख ली, हमने डीएसए कर लिया, मतलब हम इंटरव्यूज क्लियर करने वाले हैं। बट इंटरव्यूज में बैठोगे कैसे, रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट होता है, ठीक है। वो कैसे होता है, देखते हैं कि यार बंदे ने जो हमें काम चाहिए वो बंदा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, अपनी लैंग्वेज इन्हेंस करते हैं, ठीक है। देखो रेज्यूमे एंड ऑल ट्रिकी चीज़ होती है, क्या कीवर्ड डालना है क्या डालना है, बट ये जो 2 पॉइंट्स हैं डीएसए एंड डेवलपमेंट, ये आपको यहाँ से स्ट्रांग बना देगी। जब आप दिमाग से स्ट्रांग हो, जब आप प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हो, जब आपके पास स्किल आ गई है, you can be hired as and when you want, ठीक है। तो अब प्रोजेक्ट डेवलपमेंट में पहली थिंग है कि आपको आपकी कैटेगरी डिसाइड करनी होगी कि आप किस चीज़ पे करना चाहते हो। तो आप वेब उठा सकते हो, ऐप उठा सकते हो, ठीक है, ब्लॉकचेन उठा सकते हो, ए I am L उठा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें हैं, आप उन उनको उठाओ, उनके बारे में कुछ सीखो, ठीक है, कुछ बैकग्राउंड नॉलेज लो, ठीक है, कि या, यार अगर मुझे सपोज करते हैं मुझे वेब डेवलपमेंट करनी है तो वेब डेवलपमेंट कैसे होती है, कौन-कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस होती हैं। देखो मैंने आपको ऊपर बोला था java and C plus plus सीख लेना, उसके बाद अब आप यहाँ नीचे ए I am L पे जा रहे हो तो आप पाइथन सीख लो, ठीक है, आप वेब पे जा रहे हो तो आप जावास्क्रिप्ट सीख लो। तो ऐसा नहीं है कि आपको स्टिक हो जाना है एक चीज़ पे। डीएसए के लिए हमने ये 2 लैंग्वेजेस कर ली, अब इसके अलावा हम एक और लैंग्वेज पकड़ते हैं, उस पर हम डेवलपमेंट करेंगे। इससे देखो क्या होता है, जब आप डेवलपमेंट करोगे तो आप अपने डीएसए को छोड़ मत देना, एक आध क्वेश्चन डेली करते रहना। अब इससे क्या होता है, जब आप एक अच्छा प्रोजेक्ट बनाओगे तो आपके पास और नॉलेज होती है कि आप इंडस्ट्री में और कैसा काम करने वाले हो, ठीक है। चलो ये चीज़ हो गई, आपको अच्छा आइडिया आ गया। अब बात आती है प्रोजेक्ट्स क्या बनाए, तो इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, कहीं पे आ रही होगी, आप वो वीडियो जा करके देख सकते हो, उसमें आपको समझ आ जाएगा कि क्या-क्या आइडियाज़ हम यूज़ कर सकते हैं, एक अच्छा प्रोजेक्ट बना सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ है कि यार आप बताओगे कि देखो आपने नॉलेज बढ़ा ली, आपने सब कुछ कर लिया, अब आप जो आपका हायरिंग मैनेजर है जो कि बैंगलोर हैदराबाद जैसी सिटी में बैठा है और आप कोड कर रहे हो कहीं किसी स्मॉल टाउन में बैठ करके, हज़ारों दो हज़ारों किलोमीटर दूर बैठ करके, तो उस बंदे को कैसे पता चलेगा कि मुझे इसे हायर करना है? तो आपको अपनी प्रोफाइल शोकेस करनी पड़ेगी। कैसे? तो ये चीज़ शो करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक गिटहब है वहाँ पर आपको जाना पड़ेगा। जो भी आप प्रोजेक्ट बना रहे हो, डीएसए से रिलेटेड वर्क कर रहे हो, उस सबको वहाँ पे होस्ट करना पड़ेगा। मतलब वहाँ पे अपलोड करो, अगर आप लाइव कर सकते हो तो उसे लाइव कर दो एंड वो सारी चीज़ें आप शेयर करो वर्ल्ड के साथ। अब वर्ल्ड के साथ आप कैसे शो कर सकते हो, देखो प्रोजेक्ट डालने की जगह गिटहब है, बट आप शो कैसे करोगे, लिंक्डइन के थ्रू। अब लिंक्डइन एक आपका दूसरा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम नेटवर्किंग करते हैं। तो आपके रिक्रूटर्स आपकी लिंक्डइन प्रोफाइल पे जाएंगे, वहाँ वो देखेंगे अरे बंदे ने पोस्ट करा है कि इसने गिटहब पे कुछ एक नया प्रोजेक्ट बनाया, लाओ ये प्रोजेक्ट चेक करते हैं। वो देखेंगे कि अरे वाह, बड़ा एक्साइटिंग प्रोजेक्ट है, हम हमारी कंपनी इसी प्रोजेक्ट से रिलेटेड कुछ चीज़ पे काम कर रही है, तो इस बंदे को हम हायर कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आपको अपनी गिटहब एंड लिंक्डइन दोनों एक साथ यूज़ करनी है अपने हायरिंग चांसेस को बढ़ाने के लिए, ठीक है। एंड फाइनली इतना गाथा करने के बाद जब आप इतनी नॉलेज रखे हुए हो तो आपको क्या करना है, एक रेज्यूमे बनाना है, ठीक है, अपनी वो सारी नॉलेज उधर रख देनी है और प्रेजेंट कर देना है, ठीक है, अप्लाई करना स्टार्ट कर देना है। एक और चीज़ याद रखना, रेज्यूमे में कई चीज़ें हमें मेंटेन करनी पड़ती है। एक वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाई थी जहाँ पर हम सब्सक्राइबर के रेज्यूमे रिव्यू कर रहे थे, तो आप ऑलरेडी वो वीडियो देख लोगे तो आपको आइडिया लग जाएगा कि आपको क्या चीज़ें करनी है रेज्यूमे में, क्या नहीं करनी। बट ये सारी चीज़ें बात की हैं। सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, programming language and data structure and algorithm सीखना। देखो यार, अगर आप स्टार्ट कर चुके हो सीखना और छोड़ने वाले हो तो मत छोड़ो, डू कंसिडर दिस कोर्स. आपको इसके बाद प्रोग्रामिंग बहुत अच्छी लगने लगेगी, ठीक है। तो बस यार यही था आज की वीडियो में। अगर आप एक्साइटेड हो इस नए वाले कोर्स के लिए और यहाँ तक आ गए हो तो कमेंट ज़रूर कर देना I watch till the end, या फिर java प्लस DSA, ठीक है, ऐसे करके कुछ भी कमेंट कर देना जिससे कि I know कि you guys are really excited for the course. So let's meet in January. I hope आप लोग तैयार हो, ठीक है, एंड uh, मिलके बढ़िया बढ़िया कंपनीज क्रैक करते हैं। फिर जो आप ये सुनते हो ना 50 लाख 60 लाख 1 करोड़ का पैकेज और सोचते हो ये मेरे नाम के आगे कभी नहीं जुड़ेगा, तो अब ये जुड़ जाएगा। बहुत लोग मुझसे मिलते हैं, कहते हैं भैया मुझे बस कंपनी में जाना है, मेरी वो लेवल नहीं है, मेरा वो प्रोग्रामिंग लेवल नहीं है। तो ये कोर्स फॉलो करो और इसके एंड के बाद मुझे बताना आप आकर के कि आपका क्या लेवल था और अब क्या है, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है, you just need the right path and right mindset, ठीक है, प्रैक्टिस करते रहना। सो बस यार यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अपना 2023 रेजोल्यूशन पूरा करेंगे, best DSA java course बनाने की ट्राई करेंगे एंड वो भी free of cost. So bye bye and take care.